हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल electrical acharya में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि एक MCB के किस पॉइंट पे शॉर्ट सर्किट होने पे वो ट्रिप होती है। मतलब यहाँ पे आप ये देखिए, इस MCB के इस साइड को हम इनपुट टर्मिनल कह रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेन से सप्लाई आ रही है, फेज और न्यूट्रल यहाँ से आ रहे हैं। इसके आउटपुट से मैंने क्या कनेक्ट किया हुआ है, एक बल्ब कनेक्ट किया हुआ है। अब आपको ये बताना है कि मैं अगर इनपुट टर्मिनल पर शॉर्ट सर्किट करूँ तो क्या ये MCB ट्रिप होगी या नहीं। तो चलिए इसको टेस्ट करके देखते हैं कि क्या ये MCB ट्रिप होती है या नहीं। तो चलिए मैं सप्लाई को ऑन कर देता हूँ। तो देखिए, जैसे मैंने सप्लाई को ऑन किया, हमारा लोड ऑन हो चुका है। अब मैं इस MCB के इनपुट साइड पे शॉर्ट सर्किट कर रहा हूँ और हम देखेंगे कि ये हमारी लोड पे जो MCB लगी है वो ट्रिप होगी या नहीं। यहाँ पे तो पटाखा बोल गया, पर देखने वाली बात यह है कि आपकी ये MCB ट्रिप नहीं हुई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि देखिए, जब मैंने इस MCB के इनपुट साइड पे शॉर्ट सर्किट किया तो सारा का सारा करंट इस वायर से वापस फेस के वायर से आया होगा और इसी वायर से होते हुए न्यूट्रल में वापस चले गया। मतलब लोड के एंड पे कोई भी करंट गया ही नहीं, MCB से कोई भी करंट गया ही नहीं, इसलिए ये आपकी MCB ट्रिप नहीं हुई। यहाँ पे देखिए, बैकअप पे मैंने जो MCB लगाई थी वो MCB शॉर्ट सर्किट की वजह से ट्रिप हो गई थी, तो इसे ऑन करते हैं। देखिए, मेन की मैंने MCB ऑन की और हमारा लोड ऑन हो गया। अब हमारे जो लोड के पास MCB लगी हुई है, इसके आउटपुट साइड को शॉर्ट सर्किट करता हूं और देखते हैं क्या होगा। दोस्तों, एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि इस तरह के शॉर्ट सर्किट के एक्सपेरिमेंट्स काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं, जिनकी वजह से घर में आग भी लग सकती है। तो जब भी आप इस तरह के एक्सपेरिमेंट करें, पूरी सेफ्टी के साथ करें और ये इंश्योर कर लें कि बैकअप में कोई प्रोटेक्शन डिवाइस लगा हुआ है या नहीं। जैसे मैंने यहाँ पर दो बैकअप में एक प्रोटेक्शन लगाए हुए हैं, एक MCB मैंने यहाँ लगाई है और एक मेन डीबी में भी लगी हुई है। तो आप अपनी सेफ्टी को ज़रूर इंश्योर कर लें और छोटे बच्चे इस तरह का एक्सपेरिमेंट घर पे ट्राई ना करें। चलिए, अब मैं इसको दोबारा से इसके आउटपुट साइड को शॉर्ट सर्किट करता हूँ और देखते हैं क्या होता है। ओके, ओ, अब आप देखिए कि यहाँ पे आपकी ये MCB भी ट्रिप हो गई, राइट। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अब करंट MCB के अंदर से होते हुए गया और इस वायर लूप से फिर बाहर निकला। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा कि MCB का जब तक आउटपुट साइड पे शॉर्ट सर्किट ना हो, आउटपुट साइड कौन सी होगी? जिस साइड पे आपने लोड लगाया है, राइट। अगर आपने लोड इस तरफ दिया होता और इनपुट सप्लाई इस तरफ दी होती तो आउटपुट साइड ये बन जाती। तो डिपेंडिंग अपॉन आपने लोड किस तरफ लगाया है उसी तरफ आउटपुट साइड होगी। तो जब तक MCB की आउटपुट साइड पर शॉर्ट सर्किट नहीं होगा तब तक वो MCB ट्रिप नहीं होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।